आप देख रहे हैं chauhanvideos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके लिए ग्रेड कार्ड के बारे में। ग्रेड कार्ड में नई अपडेट भी जारी की गई है और साथ ही साथ आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी भी मैं आज की वीडियो में आपको दूंगा। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं ग्रेड कार्ड में आज क्या नया है। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ग्रेड कार्ड स्टेटस आज 12 जनवरी 2023 को अपडेट किया गया है। तो 12 जनवरी 2023 से पहले जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका असाइनमेंट का, प्रैक्टिकल का, एक प्रोजेक्ट का या फिर दिसंबर 2022 के थ्योरी एग्जाम रिजल्ट का, जून 2022 के थ्योरी एग्जाम रिजल्ट का या फिर जून 2022 के रिवैल्यूएशन का रिजल्ट उनका आया था 12 जनवरी 2023 से पहले, तो वो एक बार फिर से अपना ग्रेड कार्ड चेक कर सकते हैं कि उनका रिजल्ट यहाँ पर ग्रेड कार्ड के अंदर अपडेट कर दिया गया है या फिर नहीं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा और मेरे टेलीग्राम चैनल chauhanvideos YT पर भी मिल जाएगा। इग्नू की वेबसाइट के रिजल्ट सेक्शन पर आपको ग्रेड कार्ड का लिंक भी मिल जाएगा, वहां पर से भी आप ग्रेड कार्ड को चेक कर सकते हैं अपना इनरोलमेंट नंबर और कोर्स कोड डालकर। अब बात करते हैं next update. Notwithstanding the result published declared any case of UFM if found will make such result null and void। यानी कि आपका अगर ग्रेड कार्ड में थ्योरी एग्जाम के मार्क्स लग जाने के बाद भी एक ऐसा कुछ पता चलता है कि आपने किसी यूएफएम के जरिए, किसी चीटिंग के जरिए अपने मार्क्स लेकर आए हैं, तो उसके बाद भी ग्रेड कार्ड में लगने के बाद भी आपके मार्क्स को वापस किया जा सकता है, नल एंड वॉइड किया जा सकता है। उसके बाद यहाँ पर जो डिस्क्लेमर लिखा हुआ है उसमें the electronically generated information does not have any legal validity, यानी कि इस जो ग्रेड कार्ड है वो एक इलेक्ट्रॉनिकली जनरेटेड जो इन्फॉर्मेशन है उसकी कोई लीगल वैलिडिटी नहीं है, यानी कि इसको आप अपनी FINAL MARKSHEET जो आपको मिलेगी उसका अल्टरनेटिव नहीं मान सकते। यानी कि आपकी जो FINAL MARKSHEET है उसका और ये दोनों के दोनों एक समान नहीं है। आप जानते हैं कि ग्रेड कार्ड में एक बार जो मार्क्स लग जाते हैं उसके बाद भी उनको बदला जा सकता है, क्योंकि ग्रेड कार्ड में मान लीजिए किसी सब्जेक्ट में आप फेल हो गए तो उसके फेल के मार्क्स ही यहाँ पर लग जाते हैं ग्रेड कार्ड में और नॉट कंप्लीटेड लिखा हुआ आता है उस सब्जेक्ट के आगे। लेकिन जब आप दोबारा उसका एग्जाम दे देते हैं तब ग्रेड कार्ड में वो मार्क्स चेंज हो जाते हैं। उसी तरीके से रिवैल्यूएशन के साथ भी होता है कि रिवैल्यूएशन के मार्क्स जो होते हैं जब उसमें अच्छे मार्क्स आपके आ जाते हैं तो उसके बाद वो रिवैल्यूएशन के मार्क्स यहाँ पर लग जाते हैं और आपके पुराने मार्क्स जो होते हैं वो चले जाते हैं। तो इसलिए ये ग्रेड कार्ड जो होता है इसकी कोई लीगल वैलिडिटी नहीं होती। FINAL MARKSHEET जो होती है उसमें कोई चेंज नहीं किया जाता आपके मार्क्स के साथ, इसलिए कहीं पर भी अगर मांगा जाता है या इग्नू में ही अगर एडमिशन वगैरह भी कहीं पर कुछ होता है तो उसमें FINAL MARKSHEET आपकी देखी जाती है या मांगी जाती है और वही फाइनल होती है। तो ये चीज़ यहाँ पर इसमें लिखी हुई है। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।